इतिहास की दिलचस्प कहानियों के लिए बेल आइकन दबाएं और सब्सक्राइब करें Live history india.
ओडिशा की राजधानी भुवनेश्वर अपनी सांस्कृतिक विरासत और मंदिरों के लिए मशहूर है। यहाँ बेशुमार मंदिरें हैं और ये कहना गलत नहीं होगा कि इस शहर का उत्थान यहाँ आने वाले असंख्य श्रद्धालुओं की वजह से ही हुआ है। भुवनेश्वर की अधिकतर मंदिर दसवीं से पंद्रहवीं शताब्दी के बीच बने हुए हैं। ये मंदिर भगवान शिव और विष्णु को समर्पित हैं। भुवनेश्वर में जिस एक मंदिर का सबसे ज़्यादा आनंद लिया जा सकता है वो है शहर के मध्य में मौजूद राजारानी मंदिर। ग्यारहवीं शताब्दी में निर्मित इस मंदिर में ओडिशा के शास्त्रीय तर्ज पर बने मंदिरों की झलक मिलती है। हालांकि इस मंदिर में आज कोई पीठासीन मूर्ति नहीं है। इतिहासकारों का कहना है कि इस मंदिर का असली नाम इंद्रेश्वर मंदिर था और ये भगवान शिव को समर्पित था। ये मंदिर ग्यारहवीं शताब्दी में सोमवंशी राजवंश के शासन के समय में बनवाया गया था। ऐसा माना जाता है कि ये मंदिर इंद्रनाथ नाम के राजा ने बनवाया होगा, इसलिए मंदिर का नाम उसी के नाम पर रख दिया होगा। सोमवंशी राजा शिव भक्त थे। माना जाता है कि मुक्तेश्वर मंदिर और ब्रह्मेश्वर जैसे मशहूर मंदिर उन्होंने ही बनवाए थे। इन मंदिरों में मौजूद शिलालेखों से भी यही पता लगता है कि ये मंदिर सोमवंशी राजाओं ने ही बनवाए थे। मंदिर का राजा रानी नाम रखे जाने के बारे में भी कई दिलचस्प कहानियां हैं। कुछ विद्वानों का मानना है कि क्योंकि ये मंदिर राजा राजेश्वरी देवी को समर्पित है, इसीलिए इसका नाम राजा रानी मंदिर पड़ गया होगा। ये भी कहा जाता है कि क्योंकि इस मंदिर के निर्माण में राजा रानिया नाम के लाल और पीले रंग के बालू पत्थर का उपयोग किया गया है, इसलिए इसका नाम राजा रानी मंदिर रखा गया है। कुछ विशेषज्ञ इससे बिल्कुल विपरीत बात कहते हैं। उनका मानना है कि पत्थर का नाम मंदिर के नाम पर रखा गया था। इस पत्थर की खूबी ये है कि कलाकार बड़ी आसानी से इस पर सुंदर कलाकृतियाँ उकेर पाते हैं। इस पत्थर पर जब सूरज की किरणें पड़ती हैं तो पूरा मंदिर चमक उठता है।
राजारानी मंदिर में हर तरफ मूर्तियां ही मूर्तियां दिखाई देती हैं, जिनमें पारंपरिक ओडिशा या kaliga तर्ज के मंदिरों की झलक मिलती है। इन पर मध्य भारत के प्रभाव भी दिखाई देते हैं। इस मंदिर में मूर्ति के लिए एक गर्भगृह भी बना हुआ है, एक जगमोहन भी बना हुआ है, जहां खड़े होकर श्रद्धालु दर्शन कर सकते हैं। ये मंदिर पंचरात्रा योजना के तहत एक ऊंचे प्लेटफॉर्म पर बना हुआ है। तीन स्तरों पर बने जगमोहन के भीतरी हिस्से पर कोई सजावट नहीं है। इसे देखकर लगता है कि ये अधूरा छूट गया होगा। जगमोहन के बाहरी हिस्से पर नागिनों और द्वारपालों की मूर्तियां उकेरी गई हैं। दीवारों पर कई दृश्य उकेरे गए हैं, जिनमें शिव पार्वती के विवाह के चित्रों के अलावा विभिन्न मुद्राओं और भावों में नायिकाओं के चित्र भी शामिल हैं। आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की देखरेख में इस स्मारक की देखभाल बहुत अच्छी हो रही है। ओडिशा पर्यटन विभाग हर साल जनवरी के महीने में यहाँ एक संगीत समारोह का आयोजन करवाते हैं। तीन दिन के इस समारोह में देश के सभी इलाकों के बड़े बड़े संगीतकार हिस्सा लेते हैं।